जय माता दी दोस्तों, कैसे हैं आप सभी? आशा करता हूं दोस्तों आप सभी अच्छे होंगे, स्वस्थ होंगे। आज मैं आपको एक शाबर मंत्र बताऊंगा और इस मंत्र का प्रयोग शरीर के रोगों को दूर करने के लिए किया जाता है। जब आपको ये ना समझ में आ रहा हो कि हमारे शरीर में कौन सा रोग है, कौन सी बीमारी है, क्या समस्या है, तब आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हैं। सबसे पहले तो इस मंत्र को सिद्ध करने की आवश्यकता आपको पड़ेगी। वैसे तो शाबर मंत्र स्वयं सिद्ध होते हैं, लेकिन फिर भी इस मंत्र को शक्तिशाली आपको बनाना पड़ेगा। उसके लिए आप किसी भी त्यौहार के दिन, किसी भी पर्व के दिन इस मंत्र का जाप कर सकते हैं। आप इसका कम से कम 108 बार जाप करेंगे। आप वो आप इसको होली पे कर सकते हो, दीपावली पे, महाशिवरात्रि पे, जन्माष्टमी पे, या फिर कोई भी पर्व हो, कोई भी त्यौहार हो जो आसपास हो, समीप हो, नवरात्र काल हो, उसमें आपको इस मंत्र का जाप कर लेना है कम से कम 108 बार पहले 108 बार कर लेना। उसके बाद में आप इस मंत्र का प्रयोग कर सकते हो। जो भी व्यक्ति परेशान है, समस्या से पीड़ित है, समस्या से ग्रसित है, या जिस भी व्यक्ति को परेशानी हो रही है किसी भी समस्या को लेकर के, तो आप इस मंत्र से झाड़ा अगर आप उस व्यक्ति को लगाएंगे तो वो व्यक्ति स्वतः ठीक होना शुरू हो जाएगा। और ये क्रिया आपको तीन दिन लगातार करनी है। आपको करना क्या होगा कि आपको 11 बार मंत्र पढ़ के उस व्यक्ति का झाड़ा लगाना है, उस व्यक्ति का, उस व्यक्ति के ऊपर आपको फूंक मारनी है, या फिर आप जो मोर पंख होता है उसका इस्तेमाल भी कर सकते हो, या फिर आप चाकू का इस्तेमाल भी कर सकते हो। चाकू से या मोर पंख से अगर कोई भी चीज़ आपके पास में अवेलेबल नहीं है तो आप 11 बार मंत्र पढ़ के अगर उस रोगी पर, उस व्यक्ति पर फूंक मारेंगे तो उसकी जो भी समस्या होगी, जो भी बीमारी होगी, वो धीरे धीरे करके ख़त्म हो जाएगी और वो व्यक्ति पूर्ण रूप से स्वस्थ हो जाएगा। ये क्रिया आप सुबह करेंगे या फिर शाम को करेंगे। दोपहर के समय में आपको ये क्रिया नहीं करनी है, प्रातःकाल या फिर सायंकाल। जब आप, और ये इस क्रिया का कोई ऐसा विशेष मुहूर्त नहीं है, कोई दिन नहीं है, किसी भी दिन से आप ये झाड़ा लगाने का कार्य कर सकते हैं और तीन दिन लगातार आप ऐसा करेंगे तो वो व्यक्ति स्वस्थ हो जाएगा। अब मैं आपको मंत्र बता देता हूँ, उसके बाद में आप इस मंत्र को किसी भी शुभ मुहूर्त में सिद्ध कर लेना, फिर उसके बाद में आप इसका प्रयोग कर सकते हो। मंत्र सुनिए दोस्तों, मंत्र इस प्रकार है। ओम वन में बैठी वानरी अंजनी जायो हनुमंत, बाल डमरू ब्याही बिलाई, आँख की पीड़ा मस्तक की पीड़ा, चौरासी बाई, बलि बलि भस्म हो जाए, पके ना फूटे, पीड़ा करे तो गोरखयति रक्षा करे, गुरु की शक्ति मेरी भक्ति, फुरे मंत्र ईश्वरोवाचा। ये शाबर मंत्र है, मैं ये मंत्र स्क्रीन पर भी डाल दूंगा, वहाँ से भी आप लोग देखते देख सकते हैं इस मंत्र को। इस मंत्र को पहले आपको याद कर लेना है, फिर इस मंत्र को सिद्ध कर लेना है, फिर उसके बाद में आपको इस मंत्र को प्रयोग करना है। तो चलता हूँ दोस्तों, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करना, शेयर करना, चैनल को सब्सक्राइब करना। जय माता रानी की।